नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सक्षम चौबे। स्वागत है आपका हमारे चैनल Saksham Ayurveda में। हमारा अगला टॉपिक है गर विष। गर विष, जिसको Concoacted Poison भी कहते हैं। आइए देखते हैं गर विष की परिभाषा क्या होती है। स्थावर और जांगम विष के अतिरिक्त अविष द्रव्यों के संयोग से उत्पन्न होने वाले विष को गर विष कहते हैं। अर्थात ये उन द्रव्यों के संयोग से उत्पन्न होता है जो स्वयं विष नहीं होते हैं। इस पा, इसका पाक शरीर में देर से होता है, इसलिए यह शीघ्र प्राणों का नाश नहीं करता है। नाना प्रकार के प्राणियों के अंगों से उत्पन्न मल, विरुद्ध औषधियों की भस्म तथा अल्पवीर्य वाले विषों को योग कर गर विष बनाया जाता है। उसी को हमने यहाँ पे लिख दिया शॉर्ट में, नाना प्रकार के प्राणियों से उत्पन्न मल, विरुद्ध औषधियों की भस्म, अल्प वीर्य वाले विषों के योग को गर विष कहा जाता है। आइए देखते हैं गर विष का प्रयोग। दुष्ट स्वभाव वाली स्त्रियां पति या प्रेमी को वश में रखने के लिए अपना पसीना, रज व शरीर के अन्य अंगों के मलों को अन्न में मिलाकर देती हैं। इसी प्रकार वे शस्त्रों से प्रेरित होकर उनसे दिए गए गर अन्न में मिलाकर खिला देती हैं। आइए देखते हैं गर विष के लक्षण। ऐसी स्त्रियां जब अपने पति या प्रेमी को इस तरीके का गर खिला देती हैं तो उनमें कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं, उन्हें देख लेते हैं। इन लक्षणों में पांडु, कृशता, अल्पाग्नि, मर्म प्रदमन, आध्मान, हाथ व पैर में शोथ, जठर ग्रहणी दोष, यक्ष्मा, गुल्म, क्षय, ज्वर आदि लक्षण पाए जाते हैं। इन सामान्य लक्षणों के अलावा कुछ विशेष लक्षण भी उनमें पाए जाते हैं, जैसे कि स्वप्न विकार में वह श्रृंगाल, हिंसक पशु, नेवलों, वानरों तथा नदी और वनस्पतियों को सूखा देखता है। उसके शरीर का वर्ण काला हो फिर भी अपने आप को गोरा समझता है, और यदि गोरा हो तो वो अपने आप को काला समझता है। बिना नाक व कान के देखता है। प्रत्यक्ष रूप से उसकी इंद्रियां अपने विषयों को ग्रहण करने में असमर्थ होती हैं। आइए देखते हैं गर विष के निदान। उपर्युक्त लक्षणों से पीड़ित व्यक्ति को देखकर बुद्धिमान वैद्य को प्रश्न करना चाहिए कि व्यक्ति ने किसके साथ, कब और किस वस्तु का सेवन किया है। इससे पता चल जाएगा कि उसको किसी ने गर विष दिया है या कोई और समस्या है उसे। इस प्रकार के भोजन आदि का परिज्ञान करने पर या निश्चित होने पर शीघ्र ही उसे वमन करना चाहिए। वमन कराने से उसका गर विष जो होगा वो अगर एब्जॉर्ब नहीं हुआ है तो बाहर निकल जाएगा। अब हम देखेंगे गर विष की चिकित्सा। गर विष की चिकित्सा में हमें वमन कराना है सूक्ष्म ताम्ररज और मधु के साथ। इससे हृदय की शुद्धि हो जाएगी। हृदय की शुद्धि हो जाने पर स्वर्ण भस्म और मधु का सेवन कराना चाहिए। इस प्रकार स्वर्ण चूर्ण प्रयोग से सभी प्रकार का विष गर विष के प्रभाव का नाश कर देता है। एक कोटेशन आता है, ना सज्जते हेम पांगे विषम पद्म दले अम्बुवत। इसका अर्थ है कि जिस प्रकार कमल की पत्ती पर जल नहीं ठहर पाता, उसी प्रकार सुवर्ण चूर्ण का सेवन करने वाले व्यक्ति के शरीर पर विष का प्रभाव नहीं ठहर पाता। इस तरीके से सुवर्ण की महत्व बताई गई है विष चिकित्सा में। इसकी चिकित्सा में हम अगत पान भी करा सकते हैं, जिसमें हमें योग बताया गया है नागंत्याति घृत। इसमें नागदंती, निशोथ, दंती मूल, द्रवंती, सेहुड़, मैनफल और गोमूत्र मिलाया गया है। इसको भैंस के घी से पकाया गया है।
इन शॉर्ट जो हमने अभी तक चिकित्सा पढ़ी वो शॉर्ट में देखें तो सूक्ष्म ताम्ररस और मधु से वमन कराने पर हृदय की शुद्धि हो रही थी। उसके बाद हम हेम प्राशन करा रहे थे, मतलब स्वर्ण का सेवन करा रहे थे। फिर हमने अगत का पान कराया जिसमें नागंत्यादि घृत का सेवन कराया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।